नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे प्लांट शेयर करूँगी जिनको हम अगर छोटे से पोर्ट में किसी कंटेनर में लगाते हैं तो वो आसानी से चलते रहते यानि उन्हें बड़े गमलों की जरुत नहीं पड़ती ह तो उसके लिए सबसे पहले नमबर पर है स्पाइडर प्लांट स्पाइडर प्लांट को हम चाहें चोटे से चोटे बॉक्स में डिब्बे में या किसी बॉटल वगर में लगाते हैं तो वो आसानी से ग्रो करता रहता है जादा कोई केर नहीं मांगता है बस पानी इसको पॉट्स होती है बिल्कुल कम होती है तो इसे चोटे पोट में आराम से लगाया जा सकता है और पानी बस इसको भी मिट्टी चेक करके ही अच्छे से देना है नहीं तो इसकी जड़े जो है गल जाती है ज्यादा पानी इसको जरुत नहीं होती है तो स्नेक प्लांट को भी चोटे पोट में लगाना बहुत आसान है अगला है परपल हाट परपल हाट को भी हम चोटे से डिब्बे में किसी बॉटल वगर हमें आसानी से लगा सकते है देखिए मेरा चोटा सा बॉक्स है इसमें काफी अच्छे से ग्रोध कर रहा है और देखने में बहुत खूबसू इसके थोटा सा यह पब लाई थी तो उसी से यह दो प्लांट इसके बन गए और बिलकुल छोटा सा पोट है तो इसमें यह आसानी से चलता रहता है इसको भी पानी बस आपको आपको जेक करके ही लालना है अगला है week टैंगल हाट, टैंगल हाट भी हम छोटे से किसी भी कंटेनर में, वेस्ट में कहीं पर भी लगा सकते हैं, देखिए वेस्ट टोकरी में लगा हुआ है, और काफी अच्छे से इसकी ग्रोथ हो रही है, इसको भी बस इसके भी पानी का ध्यान रखना है और अच्छी सनलाइट से के लिए जाता है जूंपिता हूं यह वह में ऐसको देना है प्लांट का यह क容易 आक आप टोप को प्लांट MATT, यहाहिंद देखे जिलो Bowl्न आपने मेन तो भी जाता है प्लांट है चोर्ड से कि कहां सीं तो यह को तो इस बहुत अच्छा लगन चीन? और ये 3-4 इंच के पोर्ट में मैंने लगाय हुए काफी healthy और अच्छा प्लांट ही हो रहा है इससे भी छोटे गर गंबले में से हम ग्रो करते हैं तो भी ये आसानी से चलता रहता है अगला है money plant money plant को भी छोटे छोटे box में, bottles में कहीं पर भी वेस्ट में आराम से हम ग्रो कर सकते हैं ये भी आसानी से चलने वाला प्लांट है एक पत्ती से भी इससे आसानी से लगाया जा सकता है बस इसको भी हमें अच्छी जो light आती है वहां रखेंगे तो इसकी ग्रोध काफी अच्छी होगी और पानी बस मिट्टी को चेक करके ही देना है तो मनी प्लांट की ग्रोध भी काफी अच्छी होती रहती है अगला है ये वांटरिंग जू वांटरिंग जू भी है हम बिल्कुल छोटे से पोट में आसानी से इसे ग्रो कर सकते है एक पत्ती से ही ये ग्रो हो जाता है और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है और देखिए चोटी सी बोटल है इसी में मैंने से लगाया हुआ है एक तरफ ये टैंगल हार्ट है और दूसरी तरफ ये वरंटिंग जू तो इस तरह से हम दो प्लांट को मिक्स करके भी एक पोट में भी लगा सकते है तो देखने में खूबसूरत लगता है नहीं तो इसकी चोटी सी कटिंग भी हम किसी चोटे कंटेनर में लगाते हैं तो वो आसानी से ग्रो होती रहती है अगला है जैड प्लांट जैड प्लांट को लगाना भी बहुत आसान है चोटी सी कटिंग इसकी ग्रो हो जाती है और चोटा सा पोट भी अगर हम लेते हैं तो उसमें यह आसानी से चलता रहता है देखिए यह जो गुल्लक वगर आते हैं उसी में मैंने से ग्रो किया हुआ है खूब अच्छे से चल रहा है और इसकी रूर्स भी देखिए बाहर तक आ रही है तो काफी अच्छा यह प्लांट है वस इसको भी अच्छी सनलाइट और पानी कम देना है तो यह अच्छी ग्रोध करता रहेगा चोटे चोटे इस तरह के कुलड वगर में हम आराम से इसे लगा सकते है इसमें तो मैंने छेद भी नहीं बनाया हुआ है फिर भी अच्छे से ग्रोध कर रहा है बस पानी का इसमें ज़ादा ध्यान रखना है कि पानी बिल्कुल मिट्टी को चेक करके ही देना है अगला है यह सदा बाहर का ब्लांट सदा बाहर प्लांट को भी हम छोटे से पोट में आराम से लगा सकते हैं देखिए यह चार से पांच इंच का पोटी होगा इसमें यह अच्छे से ग्रोध कर रहा है और फ्लावरिंग भी इसमें काफी अच्छी होती है और देखने में भी खुबसूरत लगता है पानी की ओनना मेंटल अज्वाइन इसको भी छोटे से पोट में लगाना बहुत आसान है जादा इसकी केर नहीं करनी पड़ती है अगर एक से दो घंटे की धूब भी आती है तो हम इसे आसानी से ग्रोध कर सकते हैं बस इसको भी पानी चेक करके देना है यह जब हम हमारे किचन में इसको हम यूज कर सकते हैं जैसे पेट वगर में दर्द हो तो इसके पत्तों का पानी पी सकते हैं अगला है यह टाटल वाइन तो टाटल वाइन को भी हम छोटे से पोट में आसानी से ग्रोध कर सकते हैं तो बस यही कुछ प्लांट थे, जो छोटे-छोटे गंबलों में, हम आसानी से ग्रोव कर सकते हैं, और वो अच्छे से चलते रहते हैं, बस इनको पानी और संलाइट अच्छी प्रापर मिले, तो यह अच्छे से ग्रोवते रहेंगे, बस फ्रेंड्स यही था मेरा आज का छोटा सा वीडियो अगर कुछ भी helpful लगा है तो प्लीज इसे like करे, share करे और channel प्रागर नए है तो इसे जरूर subscribe कीजिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद